ले सकते हैं तो ये जो असर जिस तरीके से पानी में असर हो रहा है उसी तर्च पर ये कारबाइड जो है मेरा हाथ अभी जलने लगे हैं ये कारबाइड का ऐसा असर होता है फलो पे और फल जो है वो 5-6 गंटे में ऐसे पक जाते हैं यानि कि एक फल ये है और एक फल ये है द इठैलिन ये एक ऐसा कैमीकल है जो इठैलिन गैस के रूप में बाहर आता है और फ़ल को जल्दी पकाने में मदद करता है। बहुती जहर है, इसके अंदर बहुती गातक ये कैमीकल है और इसके सैचेट हैं ये चाइना से देखे हैं, चाइना से बने हुए हैं। पानी में इस तरीक से इसे भिग होते हैं और आम के बीच में रख देते हैं और यह आम जो है वह छे गंटे में पकक के बाहरा जाएगा। तो यह जो है बहुत जियादा इस वह दुर्गंध है आपनी सकता कि कितनी ज़्यादा दुर्गंध है… लेकिन थोड़ी देर में आपको आम की खुशुब आने लगेगी, क्योंकि क्रतीम रूप से इन केमिकल के जरीए जो है वो आम को पका दिया जाता है. अब ये एक तरीका हुआ जो चाइना की तरफ से हो रहा है, बहुत बड़ा ब्रश्टाचार है इसके अंदर, बहुत बड़ा नेटवर्क है ये, करोड़ो अर्बो रूपे का खेल है ये, लेकिन आपके स्वास्त के साथ में बहुत बड़ा धोखा हो रहा है. अब ये देखिए, ये एक दूसरा केमिकल है, कहने को तो इस पर लिखा हुआ है MI Groupon 39, और इसके उपर लिखा हुआ है Plant Growth Regulator, यानि कि पोधों को बड़ा करने के लिए ये बेसिकली एक तरीके से कह सकते हैं, ये पैस्टिसाइड है, और ये कह सकते हैं कि ये फ्रूट हार्मोन्स हैं, जो ये जो ऩिए पोधा जो है, वो ज्याधा अच्छे तरीके से ग्रूफ कर सकता है। लेगिन इसका इस्तेमाल काहां हुता है। इसका इस्तेमाल मार्केट में कैसे होता है, उसका decimal मैं आपको बताऊंगा, यह जो chemical है उसे इस तरीके से डखन में लिया जाता है, दो डखन ये बाल्टी में इस तरीके से डाले जाते हैं, ये इस तरीके से, इसके बाद जैसे कि ये केले हैं, ये कच्चे केले, इसे इस बाल्टी में इस तरीके से व्यापारी दो बार केले डालते हैं, बहुत ही ज़् बना जाता है यहां रखा जाता है और इस तरीके से ऑघर आप बात करेंगे तो पापीता जनरली पैड़ पे पूरी तरीके से पग जाता है और पूरा पकने के बाद उससे बाहर निकला जाता है लेकिन ज़्यादा मुनाफ़ा करने के लिए जादा पैसे कमाने के लिए मार्केट में पपया को भी इसी तरीके से इसमें बाल्टी में डूबो हो जाता है दो बार इस तरीके किया जाएगा सीधा सारा कैमिकल का लेप इस बार पपया पे लग गया है और ये बहुत जल्दी पक जाएगा अंगुर जो है वो काफी कच्चे हैं खटे हैं घंगुर खटे हैं जो हम कहवत में सुनते खटे अंगूर हैं मिठे चैसी तरीके से ऐसा ही पकाया जाता है इस सरी किसे और रख दिया जाता हय दो-nin2 घंटे के बाद अंगुर उसके अंदर रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और ये अंगुर पके हुए आएंगे, मीठे लगने लगेंगे, तो इस तरीके से ये जहर जो है, वो हमारे बीच में है, आपके घर में है, मैं आपको इस दावे के साथ कह सकता हूँ, एक अंदाजे के हिसाब से अगर देखा जाए, तो 98% फ सकते, आप सभी के घर के बाहर आम नहीं उख सकते, आप सब के घर पे केले नहीं उख सकते, तो जहाँ जहाँ पे चीज़े उख रही है, जहाँ जहाँ पे चीज़े हो रही है, वहाँ से चीज़े आती है, और कहीं न कहीं केमिकल में ये देखिए, हमने इसके अंदर कारब जो है वो फलो के सास में भी होती है तो प्लीज आप इसको खास तोर पे ध्यान में ले और ये रोक नहीं सकते हैं क्योंकि बहुत बड़ा नेटवर्क है करोड रुपे के खेल है प्रशासन कहीं न कहीं मिला हुआ है जो आपके health officer होते हैं प्रशासन के कई लोग इससे साथ मिले हुए है जो तोलमा विभाग होता है वो इनसे मिले हुए है बड़े लेवल पे ब्रश्टाचार हो रहा है तब ही जाकर इतने बड़े बड़े लेवल पे ये Chinese product जो हैं वो भारत में आ रहे हैं ये chemical के इस तरीके से चीजे हो रही है और आपके स्वास्त के साथ में बहुत बड़ा एक धोखा हो रहा है और यही वज़य है कि भारत देश में लगातार जो है वो बीमारियों का प्रमान अजीव उगरीब बीमारियां आ रही हैं और बीमारियों का प्रमान इसी तरीके से बढ़ रहा है अब आप फर्ज किजिए कि जिस तरीके से chemical देगी किस तरीके से उबल रहा है अब इसे कोई pregnant महिला इस तरीके के फल खाएगी या कोई मरीज जब इस तरीके के फल खाएगा तो उसके शरीर में आल्रेडी कहते हैं रोख प्रति रोधक शमता कम होती और ऐसे में इस तरीके के केमिकल उसके उपर बहुत ज़्यादा घाएगा